बिल्कुल स्टार्टिंग से नए लेवल से करेंगे, हर बच्चे को समझ में आ जाएगा। तो सर आज हमारा टॉपिक है जो हम रिडम्पशन करेंगे, redemption of debenture, ठीक है। अब रिडम्पशन जब करते हैं तो इसके बहुत सारे मेथड्स थे, उसमें से एक मेथड है कि हम रिडम्पशन करते टाइम पे इसको खुद खरीद लेते हैं, खुद खरीद लेते हैं ऑन debenture, ऑन debenture यानी हम खुद खरीद लेते हैं। और जब हम खुद खरीद लेते हैं इसको रिडम्पशन करते टाइम पे, तो होता क्या है जनरली हम दो पर्पस से खरीदते हैं इसको। हमारा खुद खरीदने का मतलब क्या है कि कंपनी को, अब मुझे सिंपल सा एग्जांपल मैं शुरू से ले लेता हूं, मान लो एक एक्स वाई जेड लिमिटेड है। अब भाई इस कंपनी ने क्या करा, इस कंपनी ने दस हजार या एक लाख रुपए का टेन परसेंट debenture इशू कर दिया। अब जब इसने एक लाख टेन परसेंट debenture इशू करा तो कंपनी जो है हर साल एक तरीके से बताओ मुझे ब्याज interest तो देगी ना, तो कितना interest पेड करेगी, कितने interest पेड करेगी? तो जवाब है सर interest इसके ऊपर ये दस हजार हर साल पेमेंट करेगी। लेकिन कंपनी ने एक एग्रीमेंट कर लिया इन debenture होल्डर से, जो ये debenture होल्डर है इससे कंपनी ने एग्रीमेंट कर लिया कि भाई debenture होल्डर मैं तुम्हारे पैसे पांच साल बाद वापस करूंगा, पांच साल बाद आपके पैसे वापस करूंगा। जब ये एग्रीमेंट होता है तो पांच साल जैसे ही खत्म होगा कंपनी को पेमेंट करना पड़ेगा। कंपनी पांच साल से पहले पेमेंट करने के लिए बाउंड नहीं है। और सेम ऐसे कंपनी अगर debenture होल्डर को पहले ही पेमेंट करना चाहे तो उसके लिए भी कोई ऐसा कॉन्ट्रैक्ट नहीं है, आपको ऑफर देगा फिर कंपनी। अब कंपनी के पास मान लो अचानक से एक करोड़ रुपए आ गए, या मान लेते हैं अचानक से दस लाख रुपए एक्स्ट्रा आ गए कंपनी के पास। अब कंपनी ने दिमाग लगाया यार दस लाख रुपए मैंने कर्जा ले रखा है और आज मेरे पास दस लाख रुपए पड़ा है और मैं इसको चाह के भी वापस नहीं कर सकता क्योंकि ये दस लाख तो मैं इसको पांच साल बाद ही वापस दूंगा। तो कंपनी के पास, कंपनी ने सोचा कि चलो मैं इसको कहीं पे कुछ कर देता हूं, तो कंपनी गई और कंपनी एफडी करवाने गई। तो उस केस के अंदर कंपनी को क्या मिला, कंपनी को मिला वहां आठ परसेंट। तो कंपनी के पास समस्या क्या आ गया, कंपनी कह रहा है यार मैंने जिसको कर्जा, मैंने जिससे कर्जा लिया है मैं तो पेमेंट कर रहा हूं दस परसेंट और मैं जिसको कर्जा दे रहा हूं वो मुझे दे रहा है आठ परसेंट। कंपनी का नेट टू नेट घाटा हो रहा है यहाँ पे। तो कंपनी यहाँ पे एक ऑप्शन कंपनी को दिया गया है कि आप कंपनी जो है ना ऑफर कर दो।
ऑफर का मतलब पब्लिक ऑफर होता है एक तरीके से, आप ऐलान कर दो, आप एक नोटिफिकेशन डाल दो कि जिसको भी debenture बेचना है, हालाँकि पाँच साल बाद आप देना, मैं ऐसा नहीं कह रहा आज ही बेच दो, जिसको भी debenture अपने वापस करने वो कर सकता है। और कंपनी जब भी debenture वापस करेगी तो एक रेट बता देगी, ये रेट में भी आपका सौ रुपए में ही वापसी खरीदे, ये रेट में भी आपसे 98 का वापसी खरीदे, ये रेट में भी 110 का वापसी खरीदे। अगर मैं सौ रुपए में ही वापसी खरीद रहा हूँ आपसे तो ऐसे सिचुएशन में कंपनी को नो प्रॉफिट नो लॉस है। लेकिन 98 में अगर खरीद रहा हूँ तो ऐसे सिचुएशन में कंपनी को क्या हो गया, हमें कंपनी के पॉइंट ऑफ व्यू से सोचना है, तो कंपनी को क्या हो गया सर, प्रॉफिट हो गया। जब कंपनी को इस केस के अंदर प्रॉफिट हो गया तो ऐसे सिचुएशन के अंदर इस प्रॉफिट को कंपनी कहाँ भेज देगी, कैपिटल रिजर्व में, या फिर प्रॉफिट ऑन debenture के नाम से भी छोड़ देगी। लेकिन जब कंपनी ने 110 के लिए, तो कंपनी को ऐसे सिचुएशन में क्या हो गया, लॉस हो गया। ऐसे सिचुएशन में क्या हो गया, लॉस हो गया। इस केस के अंदर कंपनी इस लॉस को क्या करेगी, लॉस को भी कैपिटल रिजर्व से ही यहाँ पे डेबिट कर देगी। इस केस में कैपिटल रिजर्व को क्या कर देगी, इस केस के अंदर डेबिट कर देगी। इतना फर्क रहेगा यहाँ पे, ठीक है ना। अगर हमारे पास कैपिटल रिजर्व के डेबिट में बैलेंस नहीं है तो लॉस ऑन, आ, जैसे loss on purchase of debenture के नाम से आ जाएगा एक एंट्री, ठीक है। अब भाई जो ऑफर किया जाएगा, ये मुद्दे की बात है सर, जो ये ऑफर किया जाएगा, इस ऑफर को करने के दो पर्पस होते हैं कंपनी के, कि एक तो हम कुछ समय के लिए, जैसे मान लो कंपनी को सिर्फ एक साल के लिए ये पैसा कंपनी के पास फ्री है और कंपनी को पता है एक साल के बाद ये पैसे ब्लॉक हो जाना है, तो कंपनी एक साल के लिए ऑफर निकालेगी और वापस से ये debenture किसी और को बेच के और फिर पैसे का इंतजाम कर लेगी। क्योंकि मेरे पॉकेट में आज एक लाख रुपए है तो एक लाख रुपए मैं यूज करूँगा और यूज करके मेरे पास अगर एक साल के लिए पैसा पड़ा है तो मैं सोचूँगा यार एफडी कराऊं या शेयर मार्केट में डालूं, लेकिन मैं उसी जगह पे पैसे इन्वेस्ट करूँगा क्योंकि एक साल बाद मुझे वो एक लाख रुपए वापस चाहिए ही चाहिए। तो कंपनी क्या करेगी, या तो हो सकता है कंपनी कुछ टाइम के लिए आपसे शेयर खरीदे, तो जिसको बोला जाएगा इन्वेस्टमेंट पर्पस, और या हो सकता है कंपनी को ये पैसे की जरूरत ही नहीं है, आपसे debenture खरीद के आपके debenture कैंसिल कर दे, तो एक हो सकता है कैंसिल पर्पस। तो debenture का जो खरीदने की बात चल रही है तो हम यहाँ पे खरीदेंगे, रिडम्पशन करेंगे debenture, redemption of debenture. तो सर दो टाइप से हो सकता है redemption of debenture, और सर बेसिकली कौन कौन से दो टाइप्स के हो सकते हैं। Number one, number one for purpose of cancellation.
इसमें क्या एंट्री होगी हम पहले वो बेसिक डिस्कस कर लेंगे, फिर आगे आएंगे। दूसरा हो सकता है for purpose of investment, for the purpose of investment. तो यानी दो चीजें हैं। अगर आपका कैंसिलेशन पर्पस है तो वैसे debenture के आगे जब हम खरीदेंगे अपने debenture को तो एक शब्द ऐसा भी लगा सकते हो आप, ऑन debenture. ये वर्ड debenture तो होता ही है, उसके आगे हम लगा देते हैं ऑन debenture. जब कभी भी हम अपने debenture को खरीदते हैं तो कई बार आप देखोगे बुक्स में और कई बार बहुत जगह एंट्री देखोगे वहां पे एक वर्ड का इस्तेमाल किया जाता है, that is on debenture. लेकिन ऑन debenture वर्ड हम वहीं इस्तेमाल करते हैं जब हमारा पर्पस हो इन्वेस्टमेंट, और जहां इन्वेस्टमेंट पर्पस ही नहीं है, कैंसिलेशन पर्पस है, वहां पे हम ऑन debenture वर्ड का इस्तेमाल नहीं करेंगे, वहां पे हम सीधा टेन परसेंट debenture करेंगे। इसको भी मैं समझाता हूं ऐसा क्यों। मान लो कि मेरा टेन परसेंट debenture है, आप लॉजिक बताना, टेन परसेंट debenture है। अब मैं इस debenture को कैंसिल करने का मतलब, जब मैंने इस debenture को इशू किया तो मैंने क्रेडिट किया। अब मैं कहता हूं ये debenture जिंदगी भर के लिए खत्म हो जाए तो मुझे इसको करना पड़ेगा टेन परसेंट debenture डेबिट, क्योंकि जब तक मैं डेबिट नहीं करूंगा टेन परसेंट debenture को तब तक ये खत्म ही नहीं हो सकता। या मैं बेसिक सा एंट्री एक कर देता हूं, कुछ बच्चे शायद कंफ्यूज ना हो जाए। मैंने कहा भैया मेरे पास एंट्री हुआ debenture application to ten percent debenture. इसका एंट्री का मतलब क्या है, मैंने इशू किया या रिडीम किया? पहले बता दो फटाफट कमेंट्स में, मैंने इशू किया या रिडीम किया, जल्दी जल्दी बताना है आपको कमेंट में, बताओ। इशू किया, यानी debenture जैसे ही क्रेडिट हुआ तो इससे एक हमें अकाउंटिंग इतने टाइम से सीख रहे हैं तो हमें यही पता चला कि हमने साहब debenture इशू कर दिया। और मैं बोलता हूं कि इस debenture को आप कैंसिल करो, तो आप बोलोगे सर debenture कैंसिल करने का मात्र एक तरीका है कि ये टेन परसेंट debenture को मैं क्या कर दूं, डेबिट कर दूं, और टू उसके पैसे वापस दे दूं या debenture होल्डर du करके करूं, या टू मैं ऐसे कर दूं बैंक कर दूं, तो ये भी सही रहेगा। तो ये क्या हो गया, हमारा debenture बचा या नहीं बचा बताओ, इशू बताए बताओ। अब मेरा ये debenture, अगर ये एंट्री करता हूं तो क्या इस एंट्री का मतलब है हमारे पास debenture है, हमारे पास लाइबिलिटी है। इस एंट्री का क्या मतलब बनेगा, क्या हमारे पास ये debenture है या नहीं है? नहीं है। इस एंट्री का मतलब बचेगा debenture नहीं है। किसके पास नहीं है? कंपनी के पास ही नहीं है, कंपनी के बैलेंस शीट में ही नहीं है। अब ऐसे सिचुएशन में कंपनी का बैलेंस शीट, अगर यहां वाले पॉइंट पे बैलेंस शीट देखो तो यहां पे कंपनी को शो होगा टेन परसेंट debenture, और जैसे ही ये एंट्री करेंगे तो कंपनी का बैलेंस शीट टेन परसेंट debenture तो होगा यहाँ पे, लेकिन माइनस भी हो जाएगा टेन परसेंट debenture, यहाँ जीरो अमाउंट आ जाएगा और यहाँ पे अमाउंट शो होगा। समझो, क्योंकि यहां वाले केस के अंदर हमारे पास debenture है और जैसे ही मैंने debenture को डेबिट किया तो बैलेंस शीट से debenture गया जीरो।
अब मैं अगर इसको पर्पस सोचूं, मैं बोलूं भाई कैंसिल नहीं करना, मुझे दोबारा इशू करना पड़ेगा, मतलब दोबारा मैं बेच दूंगा as a purpose of investment. तो ऐसे सिचुएशन में मैं एक वर्ड यूज करूंगा ऑन debenture, और मैंने पैसा दे दिया debenture होल्डर को, ले भाई तू on debenture to bank payment कर दिया। क्या इस एंट्री से कह सकते हो कि ये debenture मेरा कैंसिल हो गया? क्या इस एंट्री से ये debenture कैंसिल हुआ या नहीं हुआ मेरा? नहीं हुआ, क्योंकि एंट्री से debenture कैंसिल तभी हो सकता है जब हमारा टेन परसेंट debenture डेबिट हो जाए। तो इसका मतलब मेरे पास से पैसा गया, ये एंट्री जस्टिफाई कर रहा है, लेकिन debenture कैंसिल नहीं हुआ। इसके बैलेंस शीट का क्या रूपरेखा होगा? इस बैलेंस शीट में हमारा टेन परसेंट debenture यहां पे शो होगा, मान लेते हैं एक लाख, और यहां पे एसेट्स में ऑन debenture भी शो होगा मेरा एक लाख। समझ रहे हो बात आप? पहले यहां तक समझ में आए सभी को बात? अब मैं चाहता हूं यार debenture बड़े टाइम हो गए, अब मेरा मन बदल गया कि मैं इस debenture को कैंसिल ही कर देता हूं। पहले तो मैंने कैंसिल करूंगा, तो कैंसिल करने के लिए मुझे क्या करना पड़ेगा? मुझे टेन परसेंट debenture को डेबिट करना पड़ेगा, जो इस लाइबिलिटी में पड़ा हुआ है इसको क्या करना पड़ेगा? डेबिट, और जो एसेट्स में इसको भी तो खत्म करना पड़ेगा, तो इसको क्या करना पड़ेगा? समझे? पहले मैंने बेसिक बेसिक एंट्री बताया, एंट्री तो मैं करूंगा इसके नीचे जिससे आपको क्लियरिटी मिल जाए। तो आप समझ सकते हो कैंसिलेशन वाले में ओन debenture करने की आवश्यकता नहीं है, सीधा टेन परसेंट debenture डेबिट करो, बात खत्म। लेकिन जब इन्वेस्टमेंट कर रहे हो तो टेन परसेंट debenture सीधा डेबिट करते हो, तो इसका मतलब तो कैंसिल हो गया सर। तो वहां पे एक शब्द लगा दिया जाता है, that is on debenture. तो इसी को हम एक बार एंट्री भी मैं कर देता हूं कि यहां तक हर बच्चों को क्लियर है, हर एक स्टूडेंट को यहां तक क्लियर है, मैं पहले अभी हटा नहीं रहा, हर एक बच्चे को क्लियर है, जितने बच्चे लाइव क्लास में हैं सभी बच्चे को क्लियर है यहां तक। मैं दूसरे बात जहां अभी देख लूं, यहाँ पे कबीर है लाइव में, कबीर आपको भी यहां तक, अखिलेश है, और जितने बच्चे लाइव हैं यहाँ पे सभी बच्चे बता दीजिए यहां तक सर ये बेसिक सा कॉन्सेप्ट फंडा क्लियर हो गया। क्योंकि काफी बच्चों का ना एक ऐसा आ रहा था, आ, मतलब कि एक फेयर कह लो, एक ऐसा लग रहा है कि सर नेक्स्ट, कुछ बच्चे कह रहे हैं सर हमारा सिलेबस पूरा होगा नहीं होगा, तो मैंने वो सिस्टमेटिक बनाया, आपका सिलेबस इसी महीने में कंप्लीट होगा और जरूर होगा इसी महीने, मतलब कल नहीं अप्रैल में, हाँ कहीं बोले कि सर कल हो जाएगा, ठीक है। चलिए अब इसी की एंट्री मैं अगर करूं, अब इसमें interest का भी पंगा आएगा, interest वाली एंट्री को तो मैं करूंगा, वैसे interest वाली मैं बेसिक कराएं, तो इसमें पहली एंट्री क्या होगी, जब आप कैंसिलेशन के लिए खरीदोगे तो पहले करोगे ten percent debenture account debit, ठीक है। अब पंगा आएगा सर इसके ऊपर interest की बात, तो interest भी डेबिट कर दोगे, interest ऑन debenture, और टू में कर दोगे बैंक।
और जो फायदा हुआ वो टू में आ जाएगा आपका प्रॉफिट ऑन जो भी हुआ, या फिर सीधी एंट्री किससे कर देंगे हम, कैपिटल रिजर्व। ये एक एंट्री हो गया जो कि हमने पिछले क्लासेस में देखा होगा, लेकिन उस टाइम इतने अच्छे से नहीं हो पाया, तो अब मैं बता रहा हूँ, ठीक है। अब इस इंटरेस्ट को हमें पी एंड एल में ट्रांसफर करना होगा, that is statement profit and loss और टू interest ऑन debenture. ये बेसिकली दो एंट्री होनी है आपके किस केस के अंदर, दो एंट्री होनी है आपकी इस केस में। समझे बात यहाँ तक? सर इस वाले में क्या होगा, इस वाले में दो एंट्री नहीं होंगी। इस वाले में इसका मतलब है सर debenture कैंसिल हो गया, इसका मतलब है सर बैलेंस शीट जब बनेगी तो बैलेंस शीट में debenture का नामो निशान नहीं रहेगा, और इसका मतलब है कि सर बैलेंस शीट के अंदर आपका पी एंड एल के अंदर भी इसको मैंने राइट ऑफ कर दिया है। अब इस वाले केस में थोड़ी एंट्री बढ़ जाएगी। सर क्या एंट्री बढ़ेगी? पहली एंट्री, पहले तो हम अपना debenture खरीदेंगे, that is हम वर्ड लगाएँगे ऑन debenture. ऑन debenture का मतलब ही समझ जाना ये इन्वेस्टमेंट कर रहा है, क्योंकि जैसे ही ऑन debenture आया तो बैलेंस शीट के एसेट्स में पहुँच जाएगा ये। ऑन debenture अकाउंट परसेंटेज लगाने की जरूरत नहीं है, डेबिट टू बैंक, और यहाँ पे interest भी इन्वॉल्व होगा, अगर interest है तो interest आ जाएगा। Interest on debenture, O W N है, ऑन debenture, ओ एन अलग है, O W N, O W N मतलब होता है हमारा, ठीक है, हमारा ये पर्सनली अपना इन्वेस्टमेंट है एक तरीके से। और यहां कर देंगे टू बैंक। हम प्रॉफिट तब तक नहीं बोल सकते कि हमारा हो गया जब तक हम कैंसिल ना कर दे। क्या पता मैंने सौ रुपए में खरीदा, अस्सी रुपए में खरीदा था और इन्वेस्टमेंट किया और मुझे जल्दी से पैसे की जरूरत पड़ी, मैंने किसी को अस्सी में ही बेच दिया, तो प्रॉफिट तो हुआ ही नहीं ना। तो प्रॉफिट तभी कंसीडर होगा जब आप इसको कैंसिल करोगे। ये तो हो गया इन्वेस्टमेंट खत्म। अब हर साल जब interest आएगा तो यहां पे प्रॉब्लम क्रिएट होगा। सपोज that आपके पास दो हजार का दो हजार debenture है, इसमें से आपने 600 debenture खरीद लिया एज अ इन्वेस्टमेंट, तो वो 600 debenture जो खरीदा है उसका ब्याज तो बाहर वाले को तो देना ही नहीं है, वो debenture के interest मेरे पास ही आ जाएगा, और जो बाकी का interest बचेगा that is हमारा 1400 debenture का, वो debenture का सिर्फ पेमेंट होगा बैंक से। तो मान लो साल खत्म हो गया, अब मुझे ब्याज का पेमेंट करना है, तो कैसे करोगे? सबसे पहले करोगे interest ऑन debenture. अगर मैं इसी का उदाहरण लूं, मान लो 2000 था और 10% था तो 200 रुपए, तो यहां पे आप क्या लिख दोगे, अगर मैं एग्जांपल ले लूं 200 रुपए, लेकिन क्या आप बैंक से पूरे 200 रुपए पेमेंट करोगे? जवाब नहीं सर, 200 बैंक को पेमेंट नहीं करेंगे, क्योंकि हम खुद को तो पेमेंट नहीं करेंगे। यहां पे दो लोग इन्वॉल्व हो गए हैं।
एक हम है एक दूसरा है, तो जो बाहर वाला है उसको तो बैंक से पेमेंट कर देंगे, that is 1400 है यानी 140, और हमारा जो है हम लिख देंगे interest on on debenture, that is आपका 60। ये एंट्री बनेगी जब interest du होगा तो। अभी हम देखेंगे, क्वेश्चन देखेंगे तो और क्लियरिटी आएगी, मैं पहले बेसिक बेसिक आपको स्ट्रॉन्ग कर दूं। अब कंपनी ने बोला यार बड़ा टाइम हो गया, अब एक काम करते हैं ना, इसको हम कैंसिल कर देते हैं, इसको उठा के कैंसिल कर दो यार, मतलब खत्म करो इस debenture को, कैंसिल कर दो। तो जैसे ही कंपनी कैंसिल करने जाएगी तो कंपनी क्या करने वाली है, 10% debenture करेगी डेबिट, ठीक है। कोई interest का प्रॉब्लम क्रिएट होता है यहाँ पे, बीइंग क्या लिखना है मैं बता देता हूं। ये हो गया on debenture purchase for investment purpose, और ये हो गया हमारा interest अमाउंट पेड, और जो लास्ट में पी एंड एल में ट्रांसफर करेंगे वो तो ईयर के एंड में हो जाएगा, ठीक है। 10% debenture ये किसकी है सर, कैंसिल की है, ये किसके, कैंसिल के। बच्चे बोल रहे हैं सर इसका बीइंग क्या होगा, लिख देता हूं ऑन debenture परचेज। सर इसका बीइंग भी बता दो, इसका है interest पेड। हालांकि इसको और भी डिटेल में एंट्री कर सकते हैं, पहले interest को du कर दें debenture होल्डर के नाम से, और फिर उसको जब पेमेंट करने जाए तब भी कर सकते हैं। दो एंट्री बताया था, पहले du करो फिर पेड करो, वैसे डायरेक्टली पेड भी कर दो कई जगह पे तो फर्क नहीं पड़ेगा। अब debenture कैंसिल कर रहे हैं, 10% debenture. सर जब 10% debenture कैंसिल होगा तो क्रेडिट में क्या हो जाएगा, टू ऑन debenture, है ना। पहले हमारा एसेट्स था, अब क्रेडिट हो गया। अब यहां पे फायदा नुकसान की बात आ जाएगा, तो यहां पे जो भी फायदा होगा तो उसको लिखोगे profit on cancellation, profit on, और लास्ट में इस प्रॉफिट को कैपिटल रिजर्व में आप भेज दोगे, that is profit on cancellation to capital reserve. समझ रहे हो यहां तक कोई दिक्कत? इसके बाद interest interest वाली जो बेसिक्स एंट्री है वो तो होनी होनी है अगर क्वेश्चन में कहता है। बाकी मेन एंट्री क्या है सर, एक ये एंट्री ध्यान रखना, और जब एक interest का पेमेंट होता है ना उसका उसका ध्यान रखना है, क्योंकि उसके अंदर हमारा भी interest होगा जब पेमेंट की बारी आएगी तो हम अपने interest को तो नहीं भी देंगे, बाकी बाहर वालों का interest पेमेंट कर देंगे। और जब कैंसिल होगा तो वहां पे प्रॉफिट होगा, और प्रॉफिट को कहाँ भेज देंगे, कैपिटल। अगर लॉस हुआ तो लॉस ऑन कैंसिलेशन डेबिट कर देंगे और उसको भी कैपिटल रिजर्व में भेज देंगे, ठीक है। यहां तक क्लियर है? कैंसिल का भी बता दें, कैंसिल का ऑन debenture कैंसिल लिख देंगे, ऑन debenture कैंसिल, ठीक है, बीइंग लिखना है, नरेशन लिखना है। तो अब हमारे जो debenture खरीदे जाएंगे बेसिकली वो दो तरीके से खरीदे जाएंगे और दोनों की एंट्री क्या है ये है। अब इन debenture को भी खरीदा जाता है कई बार एक्स debenture के पॉइंट से और कई बार कम debenture के पॉइंट से, ठीक है ना। आ, सर इन्वेस्टमेंट वाला नहीं समझ आ रहा, दोबारा समझा दो। अभी बहुत सारे रौनक मैं एंट्री करूंगा तो आपको एकदम क्लियर हो जाएगा, देखना नहीं होगा तो फिर दोबारा कर लेंगे, ठीक है ना। अभी करेंगे आज, जब तक हर बच्चा नहीं बोल दे समझ में आ गया तो आगे नहीं बढ़ेंगे, ठीक है। तो अब इसके अंदर एक्स interest और Cum interest का प्रॉब्लम आता है, तो मैं क्वेश्चंस करूंगा तो वहीं पे मैं एक्सप्लेनेशन करूंगा और पूरी की पूरी एंट्री भी करता जाऊंगा आपके लिए। तो चलिए, ये सब तो मैंने लास्ट वैसे क्लासेस में किया था तो मैं हटा देता हूं इसको। ये आ जाइए, ये वाला क्वेश्चन है हमारे पास, क्या कब ऑन आपका क्या वैसे पहले interest कैलकुलेशन वगैरह करना सीख लिया था, लेकिन दोबारा करते हैं इसको, ठीक है ना। अब मैं प्रॉपर मैनर में ही क्वेश्चंस को कर देता हूं, एक्स interest हो, वेदर Cum interest हो, वेदर इन्वेस्टमेंट हो, चाहे कुछ भी हो, पूरे तरीके से। पिछली बार जैसे कि मैंने डेट चेंज करवा दिया, मैंने बोला इसको अभी डेट चेंज करके मान लो, क्योंकि मैं अपने हिसाब से कस्टमाइज करना चाह रहा था क्वेश्चन को। अब जब हमने सीख ही लिया तो कोई कस्टमाइजेशन नहीं है। सर क्या क्वेश्चन बोलेगा इन्वेस्टमेंट है? नहीं, आप देखना कि उसने कैंसिल बोलता है कि जिस दिन पे खरीदा और उसी दिन अगर कैंसिल कर दिया तो for the purpose of cancellation है, और मैंने खरीदा आज और कैंसिल तीन महीने बाद कर रहा हूं तो ये इन्वेस्टमेंट पर्पस होगा, ठीक है। जैसे कि मेरे वाले इस क्वेश्चन में कहता है कि हमने अपने ऑन debenture बाय कर लिए, नॉमिनल वैल्यू हमारा है साठ हजार, सत्तानवे ninety seven cum interest, first March को करा बाय, लेकिन कंपनी कैंसिल these debenture इकतीस मार्च, यानी एक मार्च को बाय करके कैंसिल कब कर रही है, इकतीस मार्च को। तो अब ये इन्वेस्टमेंट वाला हो गया। अब यहां पे वर्ड क्या आएगा, ऑन debenture, समझ रहे हो बात। आगे कहता है पास जर्नल एंट्री और interest का जो पेमेंट है जून और दिसंबर करेंगे। तो मैं एक आपके सामने एक डेट भी जैसे बना लेता हूं, एक अप्रैल, और यहां पे डेट बना लेता हूं मैं जैसे इकतीस मार्च, इकतीस तीन, ठीक है, दो डेट हो गई, एक अप्रैल और इकतीस तीन। आ जाइए सर, एक अप्रैल की बात करें, हम interest हर बार तीस जून को पेमेंट करते हैं, तो एक मान लो यहाँ पे ये है तीस जून, और उसके बाद मान लो यहाँ पे है तीस जून के बाद इकतीस दिसंबर।
अब हमारी कहानी जो जर्नी स्टार्ट हुई वो यहाँ से हुई, चलती गई। अभी तक तो हमें पता भी नहीं है कि हम debenture खरीदेंगे। यहाँ से चलते गए, चलते गए, चलते गए, चलते गए, यहाँ आ गए। जब हमने शुरू में debenture इशू किया होगा तो मैंने तीस छह को interest पेड कर दिया होगा। यहाँ पे जो भी रहा होगा उसका interest, interest हमने क्या कर दिया होगा, उसको पेड कर दिया होगा। तो सभी debenture होल्डर को कोई मतलब ही नहीं है कि interest उसके पेमेंट हुई या नहीं हुई, सबको पेमेंट हो रहा है। अब फिर हम आगे बढ़ते गए, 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 फिर छह महीने बाद इस जगह पे भी interest क्या हो चुका होगा, पेड हो चुका होगा, क्योंकि क्वेश्चन ही कहता है कि हम हर बार interest ऐसे ऐसे पेमेंट करते हैं। लेकिन आप पूरे साल में देखो, जैसे ही हम आगे बढ़े तो ठीक तीस यानी एक मार्च को, यानी एक तीन को, ठीक एक तीन को, एक तीन को हमने debenture खरीद लिया और इस दिन जाके मैंने अपने debenture को वापस से कैंसिल किया। ठीक है, तो जब मैंने एक मार्च को खरीदा तो खरीदते टाइम पे क्या एंट्री होना चाहिए वो देखो पहले आप। खरीदते टाइम पे अगर मैं एंट्री की बात करूं, मैं पूरे फॉर्मेट में ही कर देता हूं, कुछ बच्चे बीइंग को लेके भी परेशान थे, ये इन्वेस्टमेंट वाला है, एक बच्चे का था सर इन्वेस्टमेंट वाला समझ में नहीं आया, तो आप देखते जाना। चलो चलिए साहब, हम करेंगे own debenture, debenture short form में लिख रहा हूं थोड़ा, अकाउंट डेबिट। सर क्वेश्चन कहता है कि आपने debenture 97 में खरीद लिया है और 60,000 वैल्यू है, तो अगर आपका वैल्यू 60,000 है तो नंबर निकालोगे, अगर 100 रुपए का एक है तो 600 आया, और आपने 97 का खरीदा, मींस आपने जो खरीदा 600 इंटू में 97, that is आपने 58,000। अब यहां पे क्वेश्चन ये रेज होता है कि सर interest भी होगा, यहां से यहां तक के टाइम का interest भी तो होगा, तो आप 97 रुपीस जो उसको पेमेंट कर रहे हो, इसके बाद उसको, क्योंकि जो आपका था जनवरी और फरवरी दो महीने तो किसी और के पास debenture था, क्या उसको उस दो महीने का ब्याज दोगे अलग से या नहीं दोगे? तो सवाल होता है कि अगर आप उसको दो महीने का अलग से ब्याज दोगे और 97 और दोगे तो वो हो जाता है एक्स interest.
और मैं 97 जो दे रहा हूं उस दो महीने का मैं उसको बिल्कुल भी ब्याज नहीं देने वाला हूं, तो वो हो जाता है Cum interest. तो मेरा क्वेश्चन Cum interest का है, that's why मैं पहले तो ये देख रहा हूं कि भैया मैं 58,200 जो पेमेंट करूंगा उसको ये interest के साथ करूंगा। तो interest देना कंपनी का फायदा नुकसान नहीं है, वो तो लाइबिलिटी थी ही थी। तो कंपनी ने एक्चुअल मायने में इस debenture को कितने का खरीदा होगा, तो हम इसमें से क्या करेंगे, interest को घटा देंगे। तो interest को घटाने के लिए interest का कैलकुलेशन होगा, that is आपका दो महीने का ब्याज निकलेगा दो साठ हजार इंटू में जो हमारा debenture का रेट है six percent, six by hundred into में थ्री बाय थ्री नहीं टू बाई ट्वेल्व। पिछली बार मैंने थ्री किया होगा लेकिन अब टू बाई ट्वेल्व करेंगे, बिल्कुल क्वेश्चन के हिसाब से जवाब दे रहे हैं। कितना है सिक्स हंड्रेड। तो बाकी जो बच गया यहाँ पे वो आ गया फिफ्टी सेवन सिक्स हंड्रेड। अब जो मुझे यहाँ पे लिखना है that is लिखना है यहाँ पे फिफ्टी सेवन सिक्स हंड्रेड और यहां आ जाएगा interest on debenture. भैया इसके ऊपर का interest बनता था आपका कितने, छह सौ। और भाई साहब आपको अब हम पेमेंट करने जा रहे हैं बाहर वाले debenture होल्डर, ये लो बैंक से पैसा, और आपको मैं टोटल पैसा दे दूंगा fifty eight thousand two hundred. ये मैंने आपके debenture का पैसा दे दिया मैंने आपको। इसके लिए सर क्या बीइंग लिखोगे, मैं बीइंग लिखूंगा इसके लिए being purchase on debenture for the purpose of investment. यहां तक तो इन्वेस्टमेंट के लिए ही है। अब जैसे ही टाइम आया, क्या आया सर, इकतीस मार्च, ठीक एक महीने बाद। अब हमने फैसला किया एक महीने बाद तो पूरा हमें पी एंड एल का भी प्रोसेस करना है, interest वाले को ट्रांसफर करना, और एक महीने बाद मैंने कोशिश किया कि यार इसको कैंसिल ही करने में भलाई है, कैंसिल कर दो। अब कैंसिल कितने में किया, क्वेश्चन ने ये नहीं बताया कि कितने में कैंसिल किया, क्वेश्चन ने बोला बस इसको कैंसिल कर दो, तो जितने का हमने खरीदा है उसको हम जीरो कर देंगे कैंसिल। तो ऐसे सिचुएशन में कैंसिल पहले मैं कर देता हूं। तो ये है हमारी एंट्री की डेट, वो क्या डेट है, एक तीन को। अब मैं एंट्री कर रहा हूं कैंसिल, that is इकतीस तीन को, समझना बात को। अब इकतीस तीन को जब मैं कैंसिल करूंगा तो ऐसे सिचुएशन में क्या होगा, मैं जो सिक्स परसेंट debenture है उसको मैं कर दूंगा डेबिट सिक्स परसेंट debenture.
हो गया कैंसिल। और बदले में क्या कर दूंगा, और सिक्स परसेंट debenture का, क्योंकि जब सिक्स परसेंट आया तो यहाँ फेस वैल्यू आएगा। और टू में क्या करूंगा, मेरा ओन debenture था कितने का, जो आपने ओन debenture यहां पे लिखा दिखाया था वो ओन debenture का अमाउंट that is सत्तावन। और टू में क्या आ जाएगा, अब प्रॉफिट या लॉस आएगा आपको, तो देखा जाए आपको प्रॉफिट हो रहा है या फिर सीधा सीधा आप यहां कैपिटल रिजर्व भी इस्तेमाल कर सकते हो, या पहले प्रॉफिट ऑन कैंसिलेशन लिख दो और फिर कैपिटल रिजर्व में ट्रांसफर कर दो, वो एंट्री बढ़ाने वाली बात हो गई। सीधा सीधा आप कैपिटल रिजर्व भी कर सकते हो। तो कितना डिफरेंस आ रहा है, चौबीस सौ, चौबीस सौ, ये हो गया कैंसिल। अभी interest का हमने कोई काम नहीं किया। यहां तक कोई दिक्कत? दो एंट्री में बताइए कोई दिक्कत, क्लियर है सर? 600 कैसे आए? 600 हमने नंबर डिवाइड किया नंबर निकालने के लिए, क्योंकि हमारा साठ हजार था और साठ हजार को सौ रुपए फेस वैल्यू से डिवाइड करके निकाल लिया। यहां तक बता दीजिए किसी स्टूडेंट को कोई डाउट हो तो, यहां तक बता दो किसी स्टूडेंट को कोई डाउट हो किसी भी पॉइंट में तो मैं क्लियर कर दूं। अगर बच्चे को यहां तक क्लियर है तो बस अब एक, एक interest वाली एंट्री आपको बड़े ध्यान से देखनी है। Interest की मैं बात करने जा रहा हूं, क्योंकि साल हमारा यहां से शुरू हुआ और यहां खत्म हुआ, हमें पूरे साल का ही interest P and L में भेजना होता है, चाहे हमने किसी को भी पेमेंट किया, स्टेटमेंट प्रॉफिट एंड लॉस में तो जाएगा। अब यहां कहानी यह है कि एक महीने तो मुझे खुद को मिला, यानी पूरे साल में देखा जाए, ये वाला टेन्योर देखो आप ध्यान से, पूरे साल में अगर देखा जाए तो ये वाला टेन्योर से लेके ये वाला टेन्योर तक तो मैंने बाहर वालों को दिया था, जो मेरा खर्चा था। इस टेन्योर के बाद interest हमारा खर्चा था ही नहीं, क्योंकि वो debenture तो मेरे जेब में ही पड़ा था, लेकिन उस पर जो भी interest हुआ वो हम अपना प्रॉफिट मान लेंगे, जो बाहर वाले को देना था नहीं दिया, एक तरीके से हमारा प्रॉफिट ही है वो। तो अब आप यहां से लेके यहां तक आप ध्यान से सोचना, जब interest को हम ड्यू कर रहे हैं पी एंड एल में, पेमेंट नहीं कर रहे interest का, पेमेंट तो यहां पे भी हो ही गई, यहां पे भी हो ही गई और यहां पे भी हमने कर ही दी, पेमेंट तो समय समय पे करते ही आ रहे हैं। तो जब यहां से लेके यहां तक का interest हम कैलकुलेट करेंगे तो ग्यारह महीने का interest ऐसा निकलेगा जो हमें पी एंड एल में डालना है खर्चे के नाम से, और एक महीने का interest जो कि हमने किसी को दिया ही नहीं, तो एक तरीके से interest on own debenture माना जाएगा। समझ रहे हो बात? तो ग्यारह महीने का अगर मैं interest निकालूं interest निकालूं अगर मैं इलेवन मंथ का तो सिक्सटी थाउजेंड इंटू में इलेवन बाई ट्वेल्व इंटू में सिक्स बाय, तो कितने आ गए, कितने, ये दो महीने का तीन सौ, तैंतीस सौ, हाँ। और अगर मैं एक महीने का मानूं, कितने महीने का सर, एक महीने का, तो interest अगर मैं मानता हूं जो कि ऑन debenture पे कैलकुलेट होगा वो होगा हमारा साठ हजार, और हमारे पास तो एक महीना ही रहा, इंटू में सिक्स बाय हंड्रेड, तो that is तीन सौ। ठीक है, अब जब हम interest को पी एंड एल में डालेंगे तो interest को जब डालेंगे तो हमारा आएगा statement profit and loss account debit और टू जितना interest हमारा क्या है खर्चा, जो भी interest हमारा क्या है खर्चा, तो to interest on debenture. Book में हो सकता है इकट्ठी एंट्री अलग अलग कर रही हो, तो यहां पे मैं डायरेक्ट दिखाना चाहूंगा। ठीक है, यहां तक कोई दिक्कत, यहां तक हर किसी को क्लियर है? ये कौन से interest है सर? ये वो interest है जो हमने बाहर वालों को पेड किया। एक और एंट्री इस डेट पे होना है हमारे खुद के interest की, तो हमारे जो खुद के interest की एंट्री होनी है उसको मैं थोड़ा सा इसको साइज को रिड्यूस करके मैं करके दिखाता हूँ। उसकी दो एंट्री होगी इनफैक्ट, एक तो ड्यू भी होगा और एक पी एंड एल में भी जाएगा, मतलब हमने पेमेंट तो किया ही नहीं ना अपने वाले को। तो जो ये तो हो गया हमारा, ये भी इकतीस तीन को ही चल रहा है। फिर से इकतीस तीन को कहेंगे भैया interest on debenture जो ड्यू करना था, क्योंकि ऊपर तो ड्यू हुआ ही नहीं ना पेमेंट के लिए एक महीने का, और किसका interest हो जाएगा to interest on on debenture. कितने साहब, कोई दिक्कत? अब ये interest आप स्टेटमेंट पी एंड एल में भेज दो, तो जब स्टेटमेंट पी एंड एल में आप भेजोगे तो ऐसे सिचुएशन में क्या होगा हमारा, या यहाँ पे एक एंट्री हम और भी कर सकते हैं। हम्म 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 क्या कह रहे हो, छह सौ? मैं ये करता हूं interest on on debenture to statement profit and loss, क्योंकि ये मेरा इनकम हो गया और ये हमने दिखा, देखिए पहले इसे।
इसको अब ड्यू, पहले ड्यू नहीं किया था, लेकिन जब जब पेमेंट हुआ होगा तब ड्यू हो गया होगा ये, या एक बार ड्यू कर दें पूरा। चलो मैं कह रहा हूं कि छत्तीस सौ को एक बार ड्यू कर दूं, है चलो ऐसे कर देता हूं ड्यू, क्योंकि एक एंट्री मिसिंग हो गई, यही मैं सोच रहा था, फिर आप कंफ्यूज हो गए, तो चलो मैं ड्यू कर ही देता हूं। पहले ड्यू कर देते हैं सबको, पेमेंट तो हो गया, तो एंट्री क्या हुआ होगा, interest on debenture छत्तीस सौ पूरा लेंगे अब, टू टू, अब यहाँ पे debenture होल्डर टू बैंक चला गया ना, किसके नाम से लिखें, to interest on on debenture, या इसको कर देते हैं क्योंकि पेमेंट तो पहले हो चुकी है इसलिए मैं सोच रहा था, टू debenture होल्डर कर देते हैं, ठीक है। debenture होल्डर को देना है तैंतीस सौ और to interest on own debenture तीन सौ, ये ऐसे कर सकते हो, ठीक है। बुक के अंदर आप देखोगे, कुछ बच्चे बुक में चेक करेंगे तो छत्तीस सौ वाली एंट्री शायद नहीं करी हुई, हाँ वो अलग अलग कर दिया होगा उन्होंने, तो छत्तीस सौ सबको मिलाओगे तो मैंने इकट्ठा मिला दिया और बुक वालों ने क्या करा, अलग अलग एंट्री कर दिया है उसको, और वो सिर्फ छः महीने का ही ड्यू करा है मार्च का, और that is जो मैं देख पा रहा हूँ वो करा है इसने interest नौ सौ रुपये और interest करा है इसने तीन सौ रुपये, नौ और तीन बारह और छः अठारह सौ, या जो पहले था पेमेंट आप ऐसे कर लो, कोई दिक्कत नहीं है। बच्चे कह रहे हैं सर पहली वाली करें, आप ये भी कर सकते हो पहले वाली। अब देखो यहाँ पे सिंपल सा समझना, कॉन्सेप्ट समझना, यहाँ पे मैंने अजम्पशन लिया है कि पहले कभी interest की एंट्री ड्यू हुई ही नहीं है, क्योंकि आप तो एक बार यहाँ भी ब्याज पे कर चुके हो, क्या पता यहाँ पे आपने ड्यू करा होगा पहले तभी तो पे किया होगा, एक बार यहाँ भी पेड कर चुके हो तो du भी हुआ होगा, फिर पेड किया होगा। अब एक ये तरीका है कि आपने पेड कर दिया लेकिन ड्यू नहीं किया, मैं ये मान लूं, तो अगर आप ये मानते हो कि पेड कर लिया और ड्यू नहीं किया तब तो ये एंट्री ठीक है। एक और एंट्री आपको करना है इस interest on non debenture.
और to statement profit and loss, और एक ये जो हमारा interest है इसको स्टेटमेंट प्रॉफिट एंड लॉस में भेजने की, ये लंबा हो जाएगा मेरे हिसाब से, है ना। तो मैं ड्यू मान, चलो मैं ये मान लूं कि यहाँ पे ड्यू पेड हो चुका है, फिर छोटा हो जाएगा वो, क्योंकि ड्यू के बाद ही पेड होगा, तो बच्चे फिर इसमें मुझे लग रहा है, इसलिए मैं पहले कर रहा, आपने बोला ये कर दो तो फिर इसी, ये तो और कॉम्प्लिकेटेड हो जाएगा आपके लिए। मैं मान के चल रहा हूं कि ड्यू और पेड हो गया, बस पी एंड एल में भेज देते हैं। तो interest on debenture, ठीक है, और वो भी तो हो चुका हुआ interest on debenture. हम सीधा पी एंड एल की बात करते हैं, P and L to interest on debenture, ठीक है, कितने रुपए सर? तैंतीस सौ, सिंपल एंट्री। अब हमें जो interest मिलना था पहले इसको ड्यू तो कर लें, तो होगा हमारा interest ऑन, या डायरेक्ट एंट्री करते हैं, statement profit and loss, interest on debenture to interest on on debenture, ये छत्तीस सौ ही करेंगे हम, ठीक है। तो नहीं नहीं नहीं, मैं इसको दूसरे तरीके से समझो बात को, मैं अभी एक बार फिर से एक्सप्लेन करूंगा, चिंता मत करो। यहाँ हम करते हैं एक काम करते हैं, पूरे छत्तीस सौ, अब आ जाते हैं और छत्तीस सौ पूरा ही interest on debenture ना डाल के यहाँ डालते हैं तैंतीस सौ और यहाँ डालते हैं interest on on debenture तीन सौ, ठीक है। अब करते हैं interest on on debenture to statement profit. अब प्रॉफिट एंड लॉस में अल्टीमेटली देखोगे तो आपका, क्योंकि ऊपर तो छत्तीस सौ भेज दिया तो तैंतीस सौ ही गया। मैं समझा देता हूं, देखो पहले हमने यहाँ पे क्या करा, पहले हमने पूरे जितना ब्याज देना है, चाहे हमें देना है चाहे बाहर वालों को देना है, किसी को भी देना है, सभी ब्याज को मैंने एक बार उठा के पी एंड एल में डाल दिया प्रॉफिट एंड लॉस छत्तीस सौ से, और उसके बाद interest जो था वो तैंतीस सौ था और हमारे debenture का interest कितना था तीन सौ।
अब ये जो हमारे इंटरेस्ट का debenture था ये पी एंड एल में डेबिट नहीं होना चाहिए, वो पी एंड एल में कहाँ होना चाहिए, क्रेडिट। तो अगली एंट्री में मैंने इसको रिवर्स कर दिया, इंटरेस्ट ऑन ओन debenture को डेबिट करके कैंसिल कर दिया और to statement profit and loss लिख के 300 लिख के मैंने इसको क्या करा, ट्रांसफर कर दिया। तो अल्टीमेटली हमारे बिजनेस का खर्चा जो देखोगे वो 3300 नजर आएगा। कैसे, 3600 डेबिट पी एंड एल में और क्रेडिट तो 3300 ही नजर आएगा। और 11 महीने का ही ब्याज ऐसा है जो कि हमने बाहर वालों को दिया है, अदरवाइज एक महीने का तो कंपनी के अंदर ही रहा है ब्याज। नहीं, कैपिटल रिजर्व का तो मैंने डायरेक्ट कर दिया, यहाँ पे प्रॉफिट ऑन कैंसिलेशन अगर लिखते हैं आप तो फिर कैपिटल रिजर्व लिखना पड़ता। अगर आप यहाँ पे वर्ड यूज करते, जैसे ये वाली एंट्री है 6% debenture, इस जगह पे आप यूज करते प्रॉफिट ऑन, तो आप यूज करते profit on cancellation to capital reserve की एंट्री। समझ में आई बात आपको?